बॉल्कमे सिवा जी गुर्प अफ ओल्लाइन क्लासेजुट इस इस आपके ये क्लास 6 है और सब्जेक्ट हमारा आज हम लोक चाप्टर नुबर 6 – नॉम्बर सिस्टम पढ़ेगे ठीक है? सबसे पहले आपको ये बता होना चाहिए कि number system कितने प्रकार के होते हैं number system जो है हो मुखता 4 प्रकार के होते हैं सबसे पहले आपका आता है decimal number system decimal number system ठीक है? second आपका आता है binary number system Binary Number System And the third is Octal Number System Clear? फिर उसके बाद आपका Fourth आपका आता है Hexa Hexa Decimal Hexa Decimal Number System इस तरह से हम लगों को चार तरह के Number Systems को पढ़ना है Decimal Number System Vinary Number System Octal Number System और Hexa Decimal Number System बच्चों आपको ये चेक्टर बहुत ही इंटरस्टिंग लगेगा क्यों क्योंकि इसमें बड़ा Maths related है ठीक है तो जिन बच्चों को Maths में इंटरस्ट है उनको ये चेक्टर बहुत अच्छा लगने वाला है ठीक चलिए अब हम लोग आपको सबसे पहने हमको ये पता होना चाहिए कि ये Decimal Number Systems क्या होते है ठीक Decimal का मतलब होता है 10 Decimal का Number मतलब क्या होता है Decimal का मतलब होता है 10 10 सबसे पहले हम लोगों को ये Decimal Number Systems परना है ठीक है तो जो Decimal का मतलब होता है 10 Decimal का Number मतलब क्या होता है 10 और Decimal Number System में केवल 10 अंक होते है सबसे पहले हम लोगों को जोसके Points हैं वो अम लोगों को पता होने चाहिए Decimal Number System में कुल 10 अंक होते है इसमें कितने अंक होते है कुल 10 अंक होते है और वो 10 अंक कौन से होते है वो होते हैं आपके 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 बस 9 तक देखा जाए तो अब आप इसको count करें 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ठीक है तो अगर हम लोगों इसको 1 से तो टोटल 10 अंक होते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 तो टोटल 10 अंक हो गए चुकि इसमें टोटल 10 अंक होते हैं इसलिए decimal number system का आधार जो है वो क्या होता है यानि कि इसका आधार क्या होता है इसका आधार 10 होता है यहां तक मेरे ख्याल से सभी वच्चे को क्लियर हो गया होगा कि आपको सिर्दो ही चीज़े लिखने है चीक है decimal number system में कुल 10 अंक होते हैं जो कि 0 से 9 तक होते हैं अगर हमने 10 लिख दिया सब्सक्राइन लिखा 1, 0 तो यह तो 2 डिजट्स है दो डिजट्स का number इसमें नहीं होगा मैं बार बार आपसे एक होता है number और एक होता है अंक इन दोन में पहले आपको अंतर समझ में आ जाना चाहिए यह मैं दिखाते हूं देखे सब्सक्राइन लिखे कि हमने यहां पर डिखा है 2, 3, 5 एक एक्जामपल की तरपे इसको समझ लीजेगा मैंने लिखा है 2, 3, 5 2, 3, 5 में देखे यह पूरा कहाता है number यह पूरा क्या कहाता है number इसमें 2 जो है वो डिजट है 3 डिजट है 5 के अलग डिजट है ठीक है तो यानि कि डिजट को हम लोग क्या कहते है अंक क्या कहते हैं तो अगर आपसे कोई पूछा जाए कि 235 में कितने अंक है 235 एक number है उसमें कितने आप पताएंगे 3 अंक समझ जाग है तो अंक और number इन दोरों में अंधर सबको पता होना चाहिए अब देखिए अगर हम लोगों यहां पर हमने कहा decimal number system decimal में अगर हमने 10 कहा कि 10 भी जहागो एक decimal number है वो नहीं हो सकता है क्योंकि यहां पर 2 डिजट है 2 डिजट का कोई number नहीं होता clear तो इसलिए आपको यहां पर 0-9 आपको decimal number है इसका 10 होता है और इसको use कहां पर करते हैं इसको users use करते हैं मैंने पहली भी आपको बताया है कि यह users क्या होते हैं मैं और आप जो computer को use करें we are the users हम सब users है ठीक है तो हम लोग normal हम लोग द्यानिक जीवन में हम लोग normal max में अगर देखा है कितनी बड़े से बड़ा number हो लेकिए वो अगर घ्याद से देखो तो वह 0 और 9 के बीच में ही तो होता है 0 और 9 के बीच में ही तो नमबर होता है हाना अगर मारी जी मेरे लिग दिया है 1,9,8,7 यह पूरा एक नमबर लेकि यह है तो देखे रहा है यह जो भी अंग है वो सब 0 और 9 के बीच में ही तो है तो इसका मतलब जो भी आपके नमबर है वो आपका जो decimal में जो अंग होते है वो 0 और 0 से लेकर 9 के बीच में ही हो सकते है इसका example देख लिजे क्या है इसका example जो है वो यह है इनका उधारण देखे क्या है इनका उधारण यह दिया हुआ है मैं आपको यहां पर लिखके बता देगी उनका उधारण इसको हम लोग इस तरह से लिखते हैं हमेशा सब्पोस माले लिए 2,3,5 आपने इसको bracket में लिखा और यहां पर इसका base जो है वो 10 लिखते है आपको बताद जो भी number दिया है उसको इस तरह से लिखना है उसको bracket में करना है और यहां पर यह उसका base जो base यानि जो adhere में कह लिए इसको हम लोग decimal number का adhere भी कह सकते हैं या इसको हम लोग redix भी कहते हैं इसको हम लोग क्या कह सकते हैं base कह सकते हैं या हम लोग इसको redix कह सकते हैं क्या कहेंगे हम लोग इसको redix कहेंगे ठीक है तो दो आपको word है इसको हम लोग क्या कह सकते हैं या इसको हम लोग base कह सकते हैं जिसको हिंदी में आधार कह रहे हैं तो मेरी ख्याल से ये समको समझ में आ गया कि decimal numbers क्या होते हैं decimal numbers वो number होते हैं जो की user अपने ध्यानिक जीवन में जिनका प्रयोग करता है पहने चीज़ दूसरा आपका decimal number में कुल 10 अंक होते हैं 0 से 9 तम इसलिए इसको decimal number का दर्ट दशमलों अंक पददी कहा रहता है दशमलों अंक पददी का मतला भी होता है जिसमें कि 10 अंक होते हैं और चुकि इसमें कुल 10 अंक होते हैं इसके इसका आधार क्या होता है 10 होता है तो इतना बच्छों सब को clear हो गया अब हम लोग और इसके ये example इसको हम लोग इसको बहुत साने example हम लोग यहां पर लेक सकते हैं 1, 2, 2, 100 करके लिख लिए ठीक है इस तरह से आप इसको बस आपको क्या लगता है वो number लिखे bracket लगाई है उसका base और base से ही पहचान होगी कि वो decimal number है कि कौन सा number है ठीक है अब उसके बाद बारी आती है आपके next binary number system के second आपका number दिया हुआ है binary number system अब बारी आती है ये binary number systems क्या होते हैं पहली चीज तो binary का मतलब हिंदी में होता है do i aadhari binary को हिंदी में हम लोग क्या कहते हैं do i aadhari संख्या do i aadhari मतलब कि जिसपे केवल 2 ही आंख होते हैं ठीक है तो binary number में केवल 2 आंख होते हैं और वो 2 आंख कौन से होते हैं 0 और 1 ये important इसपे केवल 2 आंख होते हैं 0 और 1 ये सब को clear होगे इसपे केवल 2 आंख है आपके 0 और 1 ये 0 और 1 जो आंख है इनको हम लोग binary desert भी कहते हैं जिनको हम लोग क्या कह सकते हैं इनको हम लोग binary desert भी कहते हैं इनको हम लोग क्या कहेंगे binary इनको हम लोग binary desert भी कहते हैं यहां तक सबको मेरे ख्यासर clear हो गया है अब उसकी बारी आती है कि बानरी नंबर सिस्टम का आधार क्या होता है जो बानरी नंबर सिस्टम होता है इसका आधार दो होता है बानरी नंबर सिस्टम का आधार क्या होता है बानरी नंबर सिस्टम का आधार दो होता है क्यों उसका आधार दो होता है क्योंकि इसमें केवल दो ही अंक होते है तो अब दो नंबर सिस्टम पढ़ने के बाद आपको ये तो समझ में आई गया कि आधार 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 को याद करने के जरू होते हैं आधार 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 होते हैं इसका आधार क्या होता है या बेस या रेडिक समस्कों कुछ भी कह सकते हैं इसका आधार दो होता है फिर उसके बारी आती है कि यह आपके जो बानिरी नंबर्स है इनका यूज कहां होता है बानिरी नंबर्स का यूज जो है वो कंप्यूटर करता है कौन करता है कंप्यूटर करता है बांडी नमबर का यूज कंपूटर अपने डेटा, निर्देश और प्रोग्राम को स्टोर रखने के लिए इन नमबस का यूज करता है यानि की कंपूटर क्या करता है जब डेटा को स्टोर करता है तो बानरी फॉर्म में ही करता समझने आगे बाद और यह जो लांगवेज होती है यह जो 01 की लांगवेज इसको हम लोग मशीन लांगवेज भी कहते हैं तो यहां तक बच्चों आपको यह clear हो गया अब इसका मैं आपको example बताती हूं उसका example देखे क्या है इसका उधारन आप देख लिए हमें लिखा है 1010 बेस टू तो अगर मैंने इस तरह से लिखा है यहां पर सिर्फ यही डिजिट्स है बेस टू है बेस टू का मतलब इस इस दा बाइनरी नंबर यह आपका बाइनरी नंबर है लेकिन अगर माली जे मैंने यहां पर यही नंबर था है 10101 और मैंने इसको यहां पर बेस लिख दिया है तो आपको decimal नंबर में आपको यह पता है कि decimal पी तो one or zero होता ही है न और बेस टेंट लिखा है इसको यह कह सकते है कि this is the decimal number यह decimal number है समझ्या कहीं बाद सबको यह चीज़ क्लियर होगा है अब हम लोग इसके examples देखें यहां में आपने one one zero two this is the one one zero zero two to accept me ठीक है तो यह इस तरह से आपके इसके यह examples हो गया मेरे कैसे बच्चों आ रहे है आप लोगों को यह जो टॉपिक है कि clear हो गया होगा next lecture में हम लोग जो है वो बांडरी नंबर से decimal number में कैसे बदलना है और decimal number को binary में कैसे बदलना है हम लोग यह बताएंगे thank you have a nice day